Hello friends, welcome to Super Technicals. तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानेंगे कि हम hdfc bank के credit card के बिल्स को emi में कैसे convert कर सकते हैं। बेसिकली इसके लिए आपको यूज़र आईडी और पासवर्ड की ज़रूरत होगी credit card पोर्टल की। यदि आपके पास नहीं है तो आप मेरी प्रीवियस वीडियो में जाके देख सकते हैं, या यूट्यूब पे बहुत सारी वीडियोस हैं, उनको जाके देख के आप यूज़र आईडी पासवर्ड बना लेंगे। इसके बाद अपना कोई भी आपको ब्राउज़र ओपन कर लेना जो सेफ़ हो, और उस ब्राउज़र में आपको लिखना है hdfc credit card portal, ठीक है, या hdfc credit card login, ये लिख के हम सर्च करेंगे। तो चलिए ये मैं लिख रहा हूँ, देखिए नीचे हाईलाइट हो जाएगा, आप इसको सेलेक्ट कर लेंगे hdfc credit card login, ठीक है। देखिए अब इसके बाद आपको ये hdfc की वेबसाइट आ जाएगी, इसके ऊपर आपको टैप करके इसको ओपन करना है। चलिए इसको टैप करके ओपन करते हैं। अब यहाँ पे ऑनलाइन बैंकिंग वाला ऑप्शन चूज़ करना है। चलिए ऑनलाइन बैंकिंग का चूज़ करेंगे। अब यहाँ पे आपको लॉगिन वाला ऑप्शन चूज़ करना है, तो ये लॉगिन वाला। अब इसके बाद आपको ये दूसरा वाला ऑप्शन जो है credit card पोर्टल, इसको चूज़ करना है। तो चलिए इसको चूज़ करते हैं, credit card पोर्टल वाला, ठीक है। अब यहाँ पे continue to credit card portal के ऊपर टैप करेंगे तो आपको यहाँ पे अभी यूज़र आईडी पासवर्ड डालने का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यूज़र आईडी पासवर्ड हम यहाँ पे डाल देंगे, जो भी हमारा यूज़र आईडी और पासवर्ड होगा credit card पोर्टल का। तो चलिए इसको डाल लेते हैं। इसके बाद आपको ये credit card पोर्टल पे लॉगिन करा देगा। तो चलिए हम इसको कर लेते हैं, थोड़ा यहाँ टाइम लगे। देखिए ये हमारा credit card पोर्टल आ गया है। अब यहाँ पे यदि आपको बिल्स को emi में convert करना है तो थोड़ा ऊपर की ओर इसको स्क्रॉल करेंगे इस पेज को। चलिए ऊपर की ओर स्क्रॉल करते हैं, होम पेज है ये। अब यहाँ क्विक लिंक्स में convert spends into emi का ऑप्शन मिलेगा आपको। चलिए ये मैं हाईलाइट भी कर दे रहा हूँ, convert spends to emi, इसके ऊपर आपको टैप करना है। चलिए टैप करते हैं इसको। अब देखिए यहाँ पे convert unbilled spends to monthly वाला ऑप्शन जो है, ये वाला ऑप्शन हम चूज़ करेंगे। तो चलिए इसको चूज़ कर लेते हैं। अब देखिए जैसे चूज़ करेंगे तो आपको यहाँ पे आपके स्पेंड्स शो होंगे कि आपने जब ऊपर की ओर स्क्रॉल करेंगे तो कौन से स्पेंड्स को आप emi में convert करना चाहते हैं उसको उसको सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे मैं यहाँ पे एक ये पंद्रह हज़ार वाला सेलेक्ट कर ले रहा हूँ और थोड़ा ऊपर स्क्रॉल करके आई अवेयर के ऊपर हम टैप कर देंगे ये वाला ऑप्शन, और उसके बाद आगे हम कंटिन्यू करेंगे इसको सेलेक्ट करके। तो देखिए ये आपको इंटरेस्ट रेट बता रहा है कि लगभग बाईस परसेंट का इंटरेस्ट रेट आपको देना पड़ेगा ईयरली, और प्रोसेसिंग फ़ीस भी नहीं है। तो ये हम अपने हिसाब से प्लान को चूज़ कर लेंगे और प्लान चूज़ करने के बाद कंटिन्यू करेंगे। तो चलिए ये मैंने प्लान चूज़ कर लिया है वन ईयर का, एंड टिक लगाएंगे एंड then continue करेंगे। ये डिटेल आपको शो हो जाएगी कि ये आपके चार्जेस हैं। उसके बाद जब आप कंफर्म करेंगे तो यहाँ पे बैंक की ओर से ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पे सबमिट करना होगा। तो चलिए ये ओटीपी को हम सबमिट कर देते हैं।
चलिए ये हमारी ओटीपी सबमिट हो गई है और ओटीपी सबमिट करने के बाद देखिए ये हमारा बिल्स ईएमआई में कन्वर्ट हो चुका है और ये हमारे मंथली बिल के साथ में जुड़ के ऐड होके आते रहेगा। फ्रेंड्स, यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।